अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। tally prime के आज के इस अध्याय में हम बताएंगे राज्य के अंतर्गत माल की खरीदी करना यानी Intrastate Purchase करना। साथ ही बताएंगे Intrastate Purchase के समय कौन कौन से टैक्स लगाए जाते हैं। इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि किसी कंपनी में जीएसटी कैसे इनेबल करते हैं और इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं Intrastate Purchase और उस पर लगने वाले टैक्सेस के बारे में। जीएसटी के हिसाब से हम परचेज को दो भागों में बांट सकते हैं। पहला Intrastate Purchase और दूसरा इंटरस्टेट परचेज। जब हम अपने प्रदेश की सीमाओं के अंदर किसी व्यापारी से माल खरीदते हैं तो वो Intrastate Purchase कहलाती है, और जब हम अपने प्रदेश के बाहर अन्य किसी भी प्रदेश के व्यापारी से माल खरीदते हैं तो वो इंटरस्टेट परचेज कहलाती है। इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं। मान लीजिए कि हम मध्य प्रदेश राज्य के शहर इंदौर के व्यापारी हैं और हमने मध्य प्रदेश के ही भोपाल के किसी व्यापारी से माल खरीदा, तो इस तरह की अपने ही प्रदेश से की गई खरीदी Intrastate Purchase कहलाती है। इसी तरह यदि हम मध्य प्रदेश में इंदौर के व्यापारी हैं और हमने उत्तर प्रदेश के कानपुर के व्यापारी से माल खरीदा, तो इस तरह की खरीद जो कि प्रदेश के बाहर से की गई है या यूं कहें कि दूसरे प्रदेश से की गई है, वो इंटरस्टेट परचेज कहलाती है। यहां पर हम आपको एक बिल दिखा रहे हैं। ये बिल सुधाकर ट्रेडर्स भोपाल का है। इससे हमने 5 प्रिंटर 10,000 रुपए के भाव से उधार खरीदे हैं। बिल में सबसे ऊपर टैक्स Invoice लिखा है, इसका मतलब है कि ये रेगुलर डीलर है। उसके बाद पार्टी का नाम और उसका जीएसटी नंबर है और बायर में हमारा नाम और हमारा जीएसटी नंबर आ रहा है। यहाँ पर समझने के लिए खास बात यह है कि पार्टी के जीएसटी नंबर में स्टेट कोड और हमारे जीएसटी नंबर का स्टेट कोड दोनों एक ही हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि ये जो परचेज है वो राज्य के अंदर की गई है, मतलब ये कि ये Intrastate Purchase है।
टैक्स Invoice और रेगुलर डीलर इत्यादि महत्वपूर्ण बातों के बारे में हम आपको जीएसटी Introduction वाली वीडियो में डिटेल में बता चुके हैं और अगर आप इस वीडियो को अच्छे से समझना चाहते हैं तो वो वाली वीडियो जरूर देखें। नीचे डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स में प्रोडक्ट का नाम है, उसके बाद उसका HSN, quantity, rate, amount, tax का अमाउंट और आखिर में टोटल बिल अमाउंट दिखाई पड़ रहा है। साथ ही नीचे की ओर जीएसटी से संबंधित डिटेल्स भी दिखाई पड़ रही हैं। यहाँ आगे बढ़ने से पहले हम आपको HSN SAC code का मतलब समझा देते हैं। HSN मतलब हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर और SAC यानी सर्विसेज अकाउंटिंग कोड होता है। HSN से आशय है कि प्रत्येक गुड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए एक विशेष नंबर। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि जीएसटी में प्रोडक्ट के नाम के स्थान पर HSN number ही उसकी पहचान होती है। जिस तरह गुड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए HSN code दिए जाते हैं, उसी तरह अलग अलग सर्विस के लिए जो कोड दिए गए हैं उन्हें SAC कहते हैं। चलिए अब इस बिल के आधार पर अपने यहाँ भी एंट्री कर लेते हैं। अभी हम गेटवे ऑफ टैली पर हैं। वाउचर के लिए V press करेंगे। अब purchase voucher के लिए F9 press कर रहे हैं। सबसे पहले यदि वाउचर की डेट बदलना है तो F2 press करके बदल सकते हैं। हमें यही डेट रखना है, इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ सप्लायर Invoice नंबर टाइप कर रहे हैं। यहाँ पर सप्लायर के बिल की डेट टाइप कर रहे हैं और अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ हमें पार्टी अकाउंट नेम में पार्टी का लेजर सिलेक्ट करना होगा जो कि अभी बना हुआ नहीं है। हम ऑल्टर और C press करके पार्टी का लेजर बना लेते हैं। यहाँ पर पार्टी का नाम टाइप करें। अंडर में सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप सिलेक्ट करेंगे क्योंकि ये हमारा सप्लायर है। Maintain balance bill by bill को यस ही रखना है। यहाँ पर हमें पार्टी की मेलिंग डिटेल्स देना होंगी जिसे हम बिल पर देखकर टाइप कर रहे हैं। स्टेट में मध्य प्रदेश आ रहा है और देखिए ये सप्लायर भी मध्य प्रदेश का ही है, मतलब ये ठीक है।
अब हम एंटर प्रेस करते हुए टैक्स रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पर आ गए हैं। ये देखिए, जैसे ही हम रजिस्ट्रेशन टाइप पर आते हैं, यहाँ हमको चार अलग अलग रजिस्ट्रेशन टाइप्स दिखाई देते हैं। इनके बारे में भी हम आपको जीएसटी Introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं। अभी हमने जिस पार्टी से माल खरीदा है वो रेगुलर डीलर है और उसकी पहचान ये है कि उसने बिल के ऊपर टैक्स Invoice लिखा है और बिल में जीएसटी अलग से लगाया है। यही कारण है कि यहाँ पर हम रेगुलर सिलेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ हमको पार्टी का GSTIN type करना है। अब सेट और ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स को नो ही रहने दें। जब हमें पार्टी के लेजर में जीएसटी से संबंधित कोई एडिशनल डिटेल्स देना होती है तब इसे यस करते हैं। इसके बारे में हम आगे समझेंगे। अब इस स्क्रीन को सेव कर लेते हैं। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। हमारे सामने पार्टी डिटेल्स की विंडो आ रही है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें, जो डिटेल्स हमने पार्टी के लेजर में दी हैं वही यहाँ भी दिखाई देगी। हम पूरी डिटेल्स फिर से चेक कर लेते हैं। यहाँ हमें परचेस का लेजर सेलेक्ट करना है जो कि बना हुआ नहीं है। हम इसे बना लेते हैं। उसके लिए हमें क्रिएट पर जाना होगा। ये देखिए, क्रिएट सिलेक्टेड है। हम एंटर प्रेस कर रहे हैं। नेम के आगे परचेज अकाउंट टाइप कर रहे हैं। अंडर में परचेज अकाउंट ग्रुप सेलेक्ट कर रहे हैं। अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। हम स्टेट्यूटरी डिटेल्स में इस जीएसटी एप्लीकेबल पर आ गए हैं। यहाँ हमें कुछ नहीं करना है, जीएसटी को एप्लीकेबल ही रहने दें। इसके बाद है सेट और ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स। यहाँ पर भी हम नो ही रहने देंगे क्योंकि इस वीडियो में हम आपको आइटम पर टैक्स रेट डिफाइन करना बता रहे हैं और भविष्य में लेजर में भी टैक्स रेट डिफाइन करना बताएंगे। इसके बाद है टाइप ऑफ सप्लाई। इसमें हम गुड्स सिलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि इस कंपनी में हम गुड्स पर काम कर रहे हैं। अब इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब हम नेम ऑफ आइटम पर आ गए हैं। लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम्स देखने के लिए स्पेस बार प्रेस करेंगे। हमने स्टॉक आइटम्स भी नहीं बनाए हैं, वो बनाने के लिए क्रिएट पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ नेम में बिल के अनुसार जो भी आइटम खरीदा है उसका नाम टाइप कर रहे हैं, प्रिंटर।
अंडर में प्राइमरी ही रहने दे रहे हैं। यहाँ हमको यूनिट्स क्रिएट करना होगी। यूनिट क्रिएशन स्क्रीन आ रही है। सिंबल में हम NOS type कर रहे हैं। फॉर्मल नेम में हम नंबर्स टाइप कर रहे हैं और एंटर प्रेस कर रहे हैं। ऐसा करते ही हम यूनिट क्वांटिटी कोड पर आ गए हैं। वैसे तो हम आपको सभी तरह की यूनिट्स क्रिएट करना पहले बता चुके हैं, पर यहाँ पर एक नया ऑप्शन आ रहा है जो कि GST enable करने के बाद ही एक्टिवेट होता है। GST में किसी भी यूनिट को मेजर करने के लिए उस यूनिट को स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना होता है और इसके लिए UQC का उपयोग किया जाता है। जैसे कुछ सप्लायर KG लिखते हैं और कुछ किलोज लिखते हैं, पर यहाँ दोनों का मतलब है किलोग्राम से, इसलिए GST ने इसे KGS kilogram से डिनोट किया है। अभी हमारी मेजरमेंट यूनिट नंबर्स है, जिसका UQC भी NOS numbers ही होता है, इसलिए हम यहाँ पर NOS ही सिलेक्ट कर रहे हैं। नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस में 0 ही रहने देंगे और अब कंट्रोल और A की से इसे सेव कर लेते हैं। हम फिर से स्टॉक आइटम क्रिएशन स्क्रीन पर आ गए हैं। इसमें हम स्टेट्यूटरी डिटेल्स में GST applicable पर हैं, जिसके आगे एप्लीकेबल लिखा हुआ है। हम इसे ऐसा ही रहने दे रहे हैं और एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। सेट और ऑल्टर GST details जो कि अभी नो है, उसे हम यस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ हम आइटम के साथ GST set करना चाहते हैं। ये देखिए, हमारे सामने GST details for stock item की विंडो आ रही है। इसमें सबसे ऊपर आइटम का नाम आ रहा है। यहाँ पर हमें कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना होगा, उसके लिए हम F12 press कर रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं। इनमें से जो ऑप्शंस हमें चालू करना है उन्हें यस करना होगा। हम allow HSN/SAC details, set type of goods और show all GST tax types options को यस कर रहे हैं और इसे सेव कर रहे हैं। ये देखिए, अभी हमने जो ऑप्शंस चालू किए थे वो यहाँ पर दिखाई पड़ने लगे हैं। डिस्क्रिप्शन में हम आइटम से संबंधित कुछ डिटेल्स दे सकते हैं। यहाँ पर हम टाइप कर रहे हैं प्रिंटिंग मशीन और एंटर प्रेस कर रहे हैं।
HSN/SAC में हमें आइटम का HSN code type करना है। ध्यान रखें, HSN code हर आइटम के लिए अलग अलग होता है। हमारा आइटम प्रिंटर है जिसका कोड 8443 है, जो कि अभी हमने सप्लायर के बिल से लिया है। आप चाहें तो गूगल पर कोई भी HSN SAC search कर सकते हैं। इसके बाद है is non GST goods, यानी आप जिस स्टॉक आइटम को बना रहे हैं क्या वो जीएसटी में नहीं आता है। हमारा आइटम जीएसटी में आता है, इसलिए हम इसे नो ही रहने दे रहे हैं। अब हम टैक्स डिटेल्स पर आ गए हैं। इसमें सबसे पहले है कैलकुलेशन टाइप, जिसमें दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। पहला है ऑन आइटम रेट और दूसरा है ऑन वैल्यू। अभी हम यहाँ पर ऑन वैल्यू सिलेक्ट कर रहे हैं, जिसका मतलब है कि जीएसटी की जो भी कैलकुलेशन हो वो आइटम के मूल्य पर ही हो। ऑन आइटम के बारे में हम आगे की वीडियो में समझाएंगे। अगला है टैक्सेबिलिटी। इसमें भी चार ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, अननोन, एग्जेम्प्ट, निल रेटेड और टैक्सेबल। अभी हम इस आइटम पर अलग से टैक्स दे रहे हैं, इसलिए ये टैक्सेबल कहलाएगा। बाकी इन तीनों के बारे में हम आगे की वीडियो में बताएंगे। यहाँ पर हम टैक्सेबल सेलेक्ट कर रहे हैं। अब हम टैक्स टाइप पर आ गए हैं, जिसमें इंटीग्रेटेड टैक्स के आगे हम 18 टाइप कर रहे हैं, क्योंकि प्रिंटर पर 18% टैक्स है, और एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, नीचे 18% का आधा आधा सेंट्रल टैक्स 9% और स्टेट टैक्स 9% में डिवाइड हो गया है। इंटीग्रेटेड टैक्स, सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स के बारे में हम आपको जीएसटी की Introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं। सेस में अभी हमें कुछ भी टाइप नहीं करना है, तो अब हम इसको सेव कर लेते हैं। अब यहाँ टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स सिलेक्ट कर रहे हैं। अब इस स्टॉक आइटम क्रिएशन स्क्रीन को सेव कर लेते हैं। हम वापस परचेज वाउचर पर आ गए हैं। यहाँ पर क्वांटिटी टाइप करेंगे, यहाँ पर रेट। ये देखिए, अमाउंट में वही अमाउंट आ गया है जो बिल में इस आइटम का है। हम एंटर प्रेस कर रहे हैं। यदि हमारी खरीद में और भी आइटम होते तो अभी के बताए अनुसार उन्हें भी हम यहाँ पर ले सकते थे। हमने एक ही आइटम खरीदा है, इसलिए हम एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
ऐसा करते ही एंड ऑफ लिस्ट लिखा दिखाई पड़ेगा। ऐसी स्थिति में हमें बैक स्पेस की प्रेस करना होगी। ये देखिए, ऐसा करते ही लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स आ रही है। यहाँ हमें इस बिल पर जीएसटी लगाना होगा जिसके लेजर्स अभी हमने नहीं बनाए हैं। तो चलिए पहले उन्हें बना लेते हैं। हमने माल की खरीदी स्टेट के अंदर से की है, इसलिए जैसा कि हमने आपको जीएसटी Introduction वाली वीडियो में बताया था, इस पर दो टैक्स लगेंगे, पहला सीजीएसटी और दूसरा एसजीएसटी। पहले हम सीजीएसटी का लेजर क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर टाइप करेंगे सीजीएसटी और एंटर प्रेस करेंगे। अंडर में ड्यूटीज एंड टैक्सेस का ग्रुप सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हम टैक्स का लेजर बना रहे हैं। Type of duty oblique tax में जीएसटी सिलेक्ट करेंगे। टैक्स टाइप में सेंट्रल टैक्स सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल और ए की से इसे सेव कर लेंगे। ये देखिए, सीजीएसटी के आगे 4500 लिखा हुआ आ रहा है, मतलब 50,000 के ऊपर 9% सीजीएसटी कैलकुलेट हो गया है। हम आगे बढ़ रहे हैं। अब एसजीएसटी का लेजर भी क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर एसजीएसटी टाइप करेंगे, ये भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस में आएगा। यहाँ जीएसटी और फिर यहाँ स्टेट टैक्स सेलेक्ट कर रहे हैं। अब इस स्क्रीन को भी सेव कर लेते हैं। ये देखिए, एसजीएसटी के आगे भी 4500 लिखा हुआ आ रहा है, मतलब 50,000 के ऊपर 9% एसजीएसटी भी कैलकुलेट हो गया है। इस तरह हम देख सकते हैं कि 50,000 रुपए पर 18% टैक्स रेट के हिसाब से 9,000 रुपए टैक्स हुआ, जो दो बराबर भाग में 4.5 थाउजेंड सीजीएसटी और 4.5 थाउजेंड एसजीएसटी में बट गया है। यहाँ आप देख सकते हैं Invoice की टोटल वैल्यू 59,000 हो गई है। देखिए, बिल वाइज डिटेल्स की स्क्रीन आ रही है। यहाँ हम आपको बता दें कि बिल वाइज डिटेल्स और उसकी चारों methods, new reference, advance, against reference और ऑन अकाउंट के बारे में हम आपको पहले की वीडियोस में डिटेल में बता चुके हैं। देखिए, बिल वाइज डिटेल्स में यहाँ न्यू रेफरेंस सिलेक्टेड है और हमें यही चाहिए। चलिए अब इस एंट्री को सेव कर लेते हैं।
अब हम जीएसटी की रिपोर्ट में इस परचेस को देख लेते हैं। यदि हम वाउचर को ओपन रखते हुए ही रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो हमें गो टू पर जाना होगा। हम गो टू पर माउस से क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पर हम टाइप करेंगे जीएसटी और फिर GSTR2 पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ आपको बता दें कि हमने परचेस की एंट्री की है और जीएसटी की परचेज रिपोर्ट GSTR2 में दिखाई पड़ती है। ये देखिए, हमने जो एंट्री की थी वो B2B invoices के अंतर्गत आ रही है। B2B का मतलब है बिजनेस टू बिजनेस। सरल शब्दों में माल बेचने और खरीदने वाले दोनों ही रेगुलर डीलर हैं, तो इस तरह की खरीद B2B में दिखाई पड़ती है। चलिए अब यहां से एस्केप की प्रेस करके बाहर आ जाते हैं। अभी हमने जो माल खरीदा है वो क्रेडिट में खरीदा है और अब हम जो माल खरीद रहे हैं वो नगद में खरीद रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसकी एंट्री कैसे करेंगे। अभी हम परचेज वाउचर पर हैं। ये देखिए, वाउचर की डेट 1 अप्रैल आ रही है और यही डेट हमें चाहिए, इसलिए हम इसे बिना चेंज किए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ हम सप्लायर Invoice नंबर डाल रहे हैं, यहाँ सप्लायर के बिल की डेट डाल रहे हैं और अब एंटर प्रेस कर रहे हैं। यहाँ पार्टी नेम में कैश सिलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि ये माल हमने कैश पेमेंट करके खरीदा है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, पार्टी डिटेल्स की स्क्रीन आ रही है। यहाँ सप्लायर में हमें उस पार्टी का नाम टाइप करना है जिससे हमने कैश में माल खरीदा है। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ये देखिए, मेलिंग नेम में भी सप्लायर का नाम आ रहा है। अब हमें यहाँ सप्लायर का पता टाइप करना है। यहाँ स्टेट के आगे मध्य प्रदेश आ रहा है। इसका कारण ये है कि हमारी कंपनी मध्य प्रदेश में बनी हुई है, इसलिए जब भी हम किसी पार्टी की डिटेल्स देने जाते हैं तो वहां मध्य प्रदेश अपने आप लिखा हुआ आ जाता है। क्योंकि ये पार्टी भी मध्य प्रदेश से ही है, इसलिए हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर सिलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि हमने ये माल रेगुलर डीलर से परचेस किया है। इसके बाद है GSTIN/UIN। हमें इसके सामने पार्टी का जीएसटी नंबर टाइप करना है।
और उसके बाद एंटर प्रेस करते हुए हम वापस परचेज वाउचर पर आ गए हैं। यहाँ हमें पहले की ही तरह परचेज अकाउंट सिलेक्ट करना है। अब हम नेम ऑफ आइटम पर आ गए हैं। इस बिल में भी हमने प्रिंटर ही खरीदे हैं, इसलिए यहाँ प्रिंटर सिलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर क्वांटिटी और यहाँ रेट टाइप कर रहे हैं। अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा करते ही एंड ऑफ लिस्ट लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में हमें बैक स्पेस की प्रेस करना होगी। ये देखिए लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स आ रही है। इसमें हमें CGST और उसके बाद SGST का लेजर सिलेक्ट करना है। ये देखिए यहाँ पर CGST 1620 रुपये और SGST 1620 रुपये आ रहा है, यानी 9.9% से कुल 18% GST लग गया है। पहले Invoice वैल्यू 18,000 थी और अब टैक्स जुड़ने के बाद ये 21,240 हो गई है। अब इस एंट्री को सेव कर लेते हैं और एस्केप की प्रेस करते हुए गेटवे ऑफ टैली पर चलते हैं। यहाँ से GST report देखने के लिए हमें डिस्प्ले मोर रिपोर्ट पर जाना होगा। उसके लिए D press कर रहे हैं। यहाँ स्टेट्यूटरी रिपोर्ट के अंतर्गत GST reports के लिए O press कर रहे हैं। अब GSTR 2 पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, रिपोर्ट देखने के पहले पीरियड अवश्य चेक कर लें। अभी हमने जो एंट्रीज की हैं वो अप्रैल महीने की है और ये रिपोर्ट भी अप्रैल की ही है, यानी पीरियड सही है। अब हम B2B के अंतर्गत जाकर हमारी परचेस देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ अप्रैल माह की दोनों खरीद दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने देखा कि अपने ही राज्य से परचेस की एंट्री किस प्रकार करते हैं और उस पर किस तरह से GST calculate होता है। आज के लिए इतना ही। आगे की वीडियो में हम Intrastate Purchase के बारे में बताने वाले हैं। हमारा आपसे निवेदन है कि अगर आपको GST के बारे में अच्छे से सीखना है तो हमारे सभी वीडियोस क्रम से देखें, यानी ऑर्डर में देखें और हमारे बताए अनुसार एक दो बार इसकी प्रैक्टिस भी कर लें। धन्यवाद।